नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के बारे में बताएंगे। दोस्तों यदि इसके बारे में ये कहा जाए कि सभी प्रकार की दवाइयों की बाप है ये चीज, तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि जैसा इस सामग्री का नाम है वैसे ही इसके बड़े-बड़े काम हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं badi pippali. दोस्तों badi pippali की जैसे नाम है यानी कि गुणों में भी ये बहुत अधिक बड़ी है और दोस्तों आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकती है। दोस्तों आपको इन दवाइयों से बचा सकती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि ये पीपली इस तरह की होती है। दोस्तों अगर मैं इसके गुणों की बात करूं तो इसमें बहुत सारे इसके फायदे हैं। एक एक करके आइए आपको फायदा बताते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे कि आपने इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों इसके साथ में यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और लाइक इस वीडियो को कर दीजिए। मोटापे के लिए दोस्तों यदि आप मोटापे से परेशान हैं और अपने पेट की चर्बी को कम करना चाहते हैं तो इसमें पीपली आपके बहुत काम की है। इसके लिए आप पीपली का काढ़ा बनाकर पीजिए और आपके पेट की चर्बी बहुत जल्दी पिघल जाएगी और आप बिल्कुल स्लिम और फिट बन जाएंगे। इसके साथ में यदि आप इसका काढ़ा बनाकर नहीं पीना चाहते तब आप इसके आधे ग्राम चूर्ण को सुबह और शाम शहद के साथ सेवन करें, इससे भी आपको सेम ही परिणाम मिलेंगे। यदि आपको अस्थमा की समस्या है या आपके कफ जमा हुआ है, सांस का रोग है आपको किसी भी प्रकार का, तो दोस्तों आपके लिए पीपली बहुत अधिक कारगर है। बस आपने क्या करना है, इसके चूर्ण का काढ़ा बनाकर इसका सेवन करना है और आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी। अस्थमा जैसी बीमारी का एक कारगर इलाज है ये। दोस्तों यदि आपको सिर के दर्द की समस्या है या माइग्रेन की समस्या है तब भी आप पीपली का काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं और इस तरह की बीमारियों से बचे रह सकते हैं। यदि आपको कोलेस्ट्रॉल की समस्या है यानी कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है तब आप इसके काढ़े को शहद मिलाकर सेवन करें और वो भी सुबह खाली पेट, इससे कि आपके कोलेस्ट्रॉल के लेवल सही रहेगा और आपको हृदय रोगों में बहुत अधिक लाभ होगा। क्योंकि यदि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही होता है तब आपको heart blockage और heart attack जैसी बीमारियों का सामना नहीं करना पड़ता, आप इन दिल की बीमारियों से बचे रहते हैं। यदि आपको डायबिटीज की बीमारी है और आप डायबिटीज की बीमारी के जो कॉम्प्लिकेशन है उनसे बचना चाहते हैं तब भी आप इसके काढ़े का सेवन कीजिए। तब आपको इसके काढ़े में शहद मिलाकर नहीं लेना है, विदाउट शहद ही उसका सेवन करना है, विदाउट हनी उसका सेवन करना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप इस जो डायबिटीज है उसके जो कॉम्प्लिकेशन है उन सब से बचे रहेंगे। दोस्तों यदि आपके लिवर से जुड़ा किसी भी तरह का रोग है, आपको लिवर का कोई विकार है या आपका लिवर कमजोर है तब भी आप पीपली के काढ़े का सेवन कर सकते हैं। इससे आपको बहुत अधिक फायदा होगा, इससे आपका लिवर मजबूत होगा। दोस्तों यदि आप अपने शरीर को डिटॉक्स करना चाहते हैं, आपके शरीर में जो टॉक्सिन्स भरे हुए हैं उनको बाहर निकालना चाहते हैं, तब भी दोस्तों आप पीपली के काढ़े का सेवन कर सकते हैं। पीपली का यदि आप काढ़ा बनाकर पिएंगे तो इससे आपकी बॉडी डिटॉक्स होगी और आपका शरीर बहुत सारी बीमारियों से बचा रहेगा। दोस्तों यदि आपका पाचन कमजोर है और आप अपने पेट की चर्बी के साथ साथ अपने पाचन को भी मजबूत करना चाहते हैं, पेट के रोगों से बचना चाहते हैं, तब भी दोस्तों ये बहुत अधिक कारगर औषधि है, क्योंकि इसका सेवन करके आप अपने पाचन को मजबूत कर सकते हैं, पेट के रोगों से बचे रह सकते हैं, कब्ज, गैस और acidity की समस्या का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों यदि आपको आंखों से जुड़ा कोई भी रोग है तो आंख की बीमारी में आप पीपली का महीन चूर्ण बना लें और इसे आंखों में काजल की तरह लगाएं। इससे आंखों का धुंधलापन, रतौंधी व जाला आदि रोगों में बहुत अधिक लाभ होता है। दोस्तों, यदि आप कान का दर्द है आपको या कान का कोई भी रोग है तो उसमें भी पीपली बहुत अधिक चमत्कारी है। आपने क्या करना है, पीपली के चूर्ण को आग पर रख देना है, यानी कि उसको जलाना है जिससे कि उससे धुआं निकले। किसी आप जैसे गोबर का गोहा बोल देते हैं उसको, आपके वहां पता नहीं क्या बोलते हैं, उसके ऊपर थोड़ा सा गिर दीजिए, उससे जो धुआं निकलेगा उसको अपने कान में लीजिए। इससे आपको कान के दर्द से और कान के रोगों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, यदि आपको एनीमिया की समस्या है तब भी पीपली बहुत अधिक कारगर है। आप पीपली के काढ़े का सेवन कीजिए, इससे आपकी खून की कमी की समस्या दूर होगी। तो दोस्तों, ये हो गई पीपली के बहुत सारे चमत्कारी फायदे। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस चीज का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, पीपली का पाउडर बना लेना है, जैसे कि ये हमने बना लिया। अब आपने एक गिलास पानी लेकर आग पर उबलने के लिए रखना है, जैसे कि ये हमने रखा। अब आपने इसमें एक चम्मच, इस छोटा चम्मच इस चूर्ण का आपने इसमें डाल देना है, जैसे कि ये हमने डाल दिया। और दोस्तों, आपने इस पानी को तब तक उबालना है जब तक कि आपने एक गिलास पानी लिया था और वो उबल उबल कर एक कप न रह जाए। और जब यह पानी उबल उबल कर एक कप रह गया तो दोस्तों आपका काढ़ा रेडी है। तब आप इसमें अपने स्वाद के लिए शहद का प्रयोग कर सकते हैं और शहद मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आपको दिल की बीमारी है तब आप इसमें शहद मिलाकर ही सेवन करें, लेकिन यदि आपको डायबिटीज है तब आप विदाउट शहद के प्रयोग करें। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आपका पूरा शरीर निरोगी बन जाएगा और आप 200 से ज्यादा बीमारियों से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस काढ़े का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को इन डायबिटीज, कोलेस्ट्रॉल, पेट के रोग, मोटापा जैसी बीमारियों से बचे रहिए और 120 साल तक निरोगी जीवन जिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ इस बेल के आइकॉन को भी दबा दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।